हाय एवरीवन, मैं हूँ संगीता झा और आप सबका स्वागत है। दोस्तों, मैं आज आपके साथ यहाँ पे डिस्कस करने जा रही हूँ the solar system, यानी कि हमारा solar system क्या है। तो दोस्तों, solar system आप सभी को पता ही होगा कि हमारा जो solar system है वो कितना ज़्यादा बड़ा है। इसको हम सौर मंडल भी बोलते हैं और इसमें जितनी भी चीज़ें हैं, जितनी भी प्लैनेट्स हैं, ड्वार्फ प्लैनेट्स हैं, वो सब सूर्य की ग्रेविटी के कारण आपस में बंधे हुए हैं और सूर्य जो है उसी की परिक्रमा करते हैं। ये सारे प्लैनेट्स, ये सारे ड्वार्फ प्लैनेट्स, ये सारे एस्टेरॉइड, जितनी भी चीज़ें हैं, स्टार्स, ये सब सूर्य की ही परिक्रमा करते हैं। तो दोस्तों, solar system जो है हमारा वो लगभग 4.5 बिलियन ईयर पुराना है और इसके जो डिस्टेंस है फ्रॉम अर्थ टू सन ये है आपका 93 मिलियन माइल्स, यानी कि 150, 930, 000 किलोमीटर। और ये डिस्टेंस कितना ज़्यादा है आप सबको पता ही चल रहा होगा। और ये जो डिस्टेंस है ये बराबर है 8 लाइट मिनट्स के, यानी कि 8 प्रकाश मिनट के बराबर। तो दोस्तों, आपको ये जो डिस्टेंस है ये आठ प्रकाश वर्ष के बराबर है। और आपको पता ही होगा जो हमारी सूर्य है वो ये जो हमारा solar system है और इसके बीच जो दूरी है ये हमारे सूर्य की सीमा को दर्शाता है। जहाँ तक सन की ग्रेविटी है वहाँ तक हमारा solar system है, यानी कि जहाँ तक सन की ग्रेविटी है वहाँ तक solar system की सीमा को माना जाता है। अब solar system जो है वो अकेला तो नहीं है, solar system में कई सारे प्लैनेट्स हैं, कई सारे ड्वार्फ प्लैनेट्स हैं। तो solar system का सबसे पहला जो ऑब्जेक्ट है वो होता है आपका सन। और सन जो है वो solar system का सबसे बेसिक पॉइंट है, सबसे मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट वही है, क्योंकि सूर्य जो है उसी ने अपनी ग्रेविटेशनल फोर्स है, जितने भी प्लैनेट्स हैं, जो भी चीज़ें हैं solar system में, उसको उसने अपनी ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से बांध रखा है। तो सूर्य है, उसके बाद आपका आता है मून जो कि है आपका 200 प्लस नंबर में, और आपके 8 प्लैनेट्स हैं। उसके बाद आपके 5 ड्वार्फ प्लैनेट्स हैं जो हैं आपके प्लूटो, केरिस, ह्यूमिया और मेक मेक एंड लास्ट में है आपका एरीज। और आपके उसके बाद आते हैं पांचवें नंबर पे आपके 9 लाख से ऊपर एस्टेरॉइड्स और फिर है आपके मीटियोराइट्स, ये भी कई सा, कई सारे हैं, बहुत ज़्यादा नंबर में है, लाखों करोड़ों नंबर में। और आपके 3000 से अबव कॉमेट्स हैं। और आप जानते ही होंगे जो solar system है, इसमें आपका, आपके स्टार्स भी आएँगे, गैलेक्सी भी आएगी, बहुत सारी चीज़ों का ये कॉम्बिनेशन होगा। तो दोस्तों आपने कई बार पढ़ा होगा कि मीटियोराइट्स क्या होता है और फिर आपने एक टर्म पढ़ा होगा मीटियोर्स और फिर पढ़ा होगा आपने मीटियोराइट, ओके। तो मीटियोराइट और मीटियोराइट में आप बहुत बार कंफ्यूज भी हुए होंगे, तो मैं आपको बता देती हूँ कि ये होते क्या हैं। तो दोस्तों मीटियोराइट्स जो होते हैं ये एक छोटे-छोटे ऑब्जेक्ट्स होते हैं स्पेस में और इनकी जो रेंज होती है, जो साइज होती है, वो डस्ट ग्रेन से लेकर एक छोटे एस्टेरॉइड्स के बराबर हो सकती है, उससे बड़े भी हो सकते हैं ये। और जब मीटियोराइट्स अर्थ के एटमॉस्फेयर में बहुत तेज़ी से, बहुत हाई स्पीड से एंटर करती है तो ये इनमें एक आग उत्पन्न होती है। आप देखते होंगे, जैसे आप पुच्छल तारे देखते होंगे, उनके पीछे आग लगी होती है। तो ये क्या होते हैं, ये जलने लगते हैं और ये जलते हुए आप देख रहे होंगे डायग्राम में, फर्स्ट डायग्राम में, जब ये जलते हुए हमारी पृथ्वी की ओर आते हैं एज अ फायर बॉल या फिर हम इसको शूटिंग स्टार्स कह सकते हैं। तो जब ये हमारे पृथ्वी की तरफ आते हैं और जलते हुए रूप में आते हैं तो इनको हम बोलते हैं मीटियोर्स। और जब ये मीटियोर्स जो हैं वे हमारे पृथ्वी पर आके गिरते हैं, अचानक से आते हैं, ऊपर से टूटते हुए आते हैं और हमारे पृथ्वी पे आके गिर जाते हैं। जब ये हमारे अर्थ के एटमॉस्फेयर में एंटर कर जाते हैं और ये ग्राउंड पे अचानक से आके गिर जाते हैं, ज़मीन पे गिरते हैं, तो ये कहलाते हैं मीटियोराइट। तो ये मीटियोराइट होता है। तो आपको समझ में आ गया होगा मेन बेसिक डिफरेंस क्या होते हैं मीटियोराइट्स में, मीटियर्स में और मीटियोराइट में। आप डायग्राम के थ्रू इसको समझ सकते हैं। तो दोस्तों जो हमारे, जो हमारा solar system है, इसमें हम अब डिस्कस करने जा रहे हैं आपके साथ सन के बारे में। तो सन क्या है? सन हमारे solar system का सबसे पहला और मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्योंकि सन जो है वो ही पृथ्वी पे जितनी भी चीज़ें हैं वो अपनी शक्ति, वो अपनी ऊर्जा को कहाँ से ग्रहण करती है? सूर्य से ग्रहण करती है। और जितने भी प्लैनेट हैं वो भी अपनी एनर्जी कहाँ से लेती है? सन से ही लेती है। तो हम यहाँ पे सबसे पहले आपके साथ सन डिस्कस करेंगे। तो सन क्या है दोस्तों? जो सन है उसके कई सारे इंपॉर्टेंट पार्ट भी हैं। हम सूर्य को देवता भी मानते हैं और ये वाकई में एक देवता ही है, क्योंकि इन्होंने ही जितने भी प्लैनेट्स हैं सबको अपनी ग्रेविटी की हेल्प से पकड़ के रखा है, बांध के रखा है। तो सन में कई बार सनस्पॉट होते हैं। जो मेन जो सन का जो एक अंदर का पार्ट होता है उसको हम कोर बोलते हैं। इसमें एक पार्ट होता है उसको हम कोरोना बोलते हैं। फिर आपका आता है क्रोमोस्फीयर, ठीक है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, फोटोस्फीयर, सनस्पॉट, ये सब हम डिस्कस करेंगे आगे।
तो अभी देखते हैं कि जो सन है इसको कितने टाइप में, कितने पार्ट में डिवाइड किया गया है। तो इसको बेसिकली थ्री पार्ट में, थ्री मेन रीजन में डिवाइड किया गया है। पहला जो रीजन है वो है आपका सन इंटीरियर, और दूसरा है आपका द सोलर एटमॉस्फेयर, थर्ड है आपका द विजिबल सरफेस. तो दोस्तों ये तीन पार्ट जो होते हैं, जो इसमें जो विजिबल सरफेस होता है, ये क्या होता है, ये इंटीरियर और एटमॉस्फेयर इन दोनों के बीच में ये क्या करता है, लाई करता है, यानी कि इन दोनों के बीच का पार्ट है। तो जो सन का जो पहला पार्ट है सन इंटीरियर, इसके भी थ्री मेन पार्ट होते हैं। उसमें पहला होता है आपका कोर, और कोर क्या होता है, ये सेंटर होता है सूर्य का, सूर्य का मेन पॉइंट होता है और ये सबसे हॉटेस्ट रीजन होता है सूर्य का। और यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे होता है न्यूक्लियर फ्यूजन के रिएक्शंस। जो उसके बाद जो आपका सन इंटीरियर का सेकंड पार्ट होता है वो होता है रेडिएटिव जोन, और रेडिएटिव जोन को हम रेडिएशन जोन भी बोलते हैं क्योंकि यहाँ पे फोटॉन्स होते हैं जो थर्मल रेडिएशन को की प्रोसेस को उत्पन्न करते हैं। और सन के इंटीरियर का थर्ड पार्ट होता है कन्वेक्टिव जोन, जिसको हम सोलर इंटीरियर भी बोलते हैं, यानी कि सन के अंदर का पार्ट। तो दोस्तों यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे हीट जो है वो अपवर्ड डायरेक्शन में मूव करती है, यानी कि जब यहाँ पे सोलर डिफ्यूजन होता है, सोलर इंक्लूजन होता है, तो क्या होता है, सूर्य जो है उस पे विस्फोट होते हैं और ये उसमें से जो ऊष्माएँ हैं वो गर्मी के रूप में ऊपर हीट के रूप में जनरेट होकर ऊपर उठती हैं। जैसे आप कुछ खाने के लिए बनाते होंगे, गैस पे चढ़ाते होंगे, तो आप देखते होंगे कि उसमें जो बुलबुले उठते हैं वो फटते हैं और वो ऊपर की तरफ हीट को जनरेट करते हैं। तो ये हमारा जो सोलर कन्वेक्टिव जोन होता है वहाँ पे यही प्रोसेस होती है सोलर इंटीरियर पार्ट में। उसके बाद आता है आपका दूसरा पार्ट जो है आपका सोलर एटमॉस्फेयर। तो सोलर एटमॉस्फेयर पार्ट जो है ये होता है आपका the visual surface of sun, और यहाँ पे इसको हम फोटोस्फीयर भी बोलते हैं क्योंकि ये जो पार्ट होता है सूरज का उसको हम देख सकते हैं। और ये होता है एक बाउंड्री की तरफ वर्क करता है सन के इंटीरियर और सोलर एटमॉस्फेयर के बीच में, ठीक है। और सन, आपको पता ही होगा कि सन का भी एक एटमॉस्फेयर होता है, जैसे हमारे पृथ्वी का, जैसे हमारे प्लेनेट का, जैसे हमारे अर्थ का एक एटमॉस्फेयर है, वैसे सन का भी एटमॉस्फेयर होता है और इसको हम बोलते हैं क्रोमो क्रोमोस्फीयर, ठीक है। और ये सोलर एटमॉस्फेयर का लोअर रीजन होता है, यानी कि सबसे लास्ट रीजन होता है।
तो दोस्तों इसके बाद आता है आपका इस, आप, इस, आपके स्टार्स आते हैं, फिर है आपके कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो कि है आपकी गैलेक्सी। तो गैलेक्सी भी तीन टाइप के होते हैं, उनमें एक पहला होता है आपका स्पाइरल गैलेक्सी, फिर होता है आपका एलिप्टिकल गैलेक्सी और तीसरा होता है आपका इर्रेगुलर गैलेक्सी जिसके कोई शेप नहीं होता है। तो इसको भी हम आगे डिस्कस करेंगे। फिर हम डिस्कस करेंगे कलर ऑफ गैलेक्सी। अब गैलेक्सी के भी कई सारे कलर हो सकते हैं, उनको भी हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे आगे। तो दोस्तों solar system में सन के बाद आते हैं जो इम्पोर्टेंट चीज़ होते हैं वो होते हैं आपके प्लैनेट्स। तो प्लैनेट्स हैं आपके टोटल एट, जिनमें है Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus और नेपच्यून। तो जो प्लैनेट्स हैं इनको भी दो टाइप में, दो डिवीजन में डिवाइड किया गया है। जो पहला है वो होता है आपका टेरेस्ट्रियल प्लैनेट और दूसरा है आपका जोवियन प्लैनेट्स। तो इनको भी मैं आगे आपके साथ डिस्कस कर लूँगी और आप लोग बताइएगा मुझे जो मैंने आपको पढ़ाया है वो आपको सही से समझ में आया है कि नहीं आया है। और आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। Thank you दोस्तों।